Hello friends, welcome back to my channel creative home maker में आप लोग का स्वागत है। मैं हूँ प्रीति और आप देख रहे हैं Creative home maker, जो कि मेरे चैनल का नाम है। आज मैं आप लोग के साथ दही वड़े की recipe शेयर करने जा रही हूँ, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और ये दाल से बनाए जाते हैं। इसमें मैंने उड़द दाल और जो होती है मूंग दाल बिना छिलके वाली, वही ऐड की है और बहुत ही यम्मी बनते हैं, बहुत ही टेस्टी बनते हैं और गर्मियों में बहुत ही अच्छे लगते हैं, ठंडक देते हैं ये पेट में। मतलब इसमें दही रहता है तो काफ़ी फ़ायदा देता है दही। और दही वड़े तो सभी को पसंद होंगे। तो चलिए मैं फिर मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ दही वड़े, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे और फटाफट से ये बनकर रेडी हो जाते हैं। तो चलिए फिर चलते हैं मेरे किचन में और बनाना स्टार्ट करते हैं दही वड़ा। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और ऐसे ही मेरे वीडियोस को वॉच किया कीजिए आप लोग और लाइक किया कीजिए। तो चलिए चलते हैं किचन में।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर ले लिए मैंने मूंग, एक कटोरी मूंग दाल ली है और एक कटोरी इसमें उड़द की दाल मिक्स की है और दोनों को भिगो दिया है। दोनों का कलर सेम आया है, ये देख सकते हैं आप। और यहाँ पर मैंने ली है आधी कटोरी इमली को भिगो दिया था साथ में ही, और धनिया पत्ती और मिर्च और अदरक, इसका मैं हरी चटनी बनाऊंगी और इमली की मैं मीठी चटनी बनाऊंगी, खट्टी मीठी। और इन दालों को मैंने रात भर भिगो कर रखा है और इमली को भी रात भर भिगो कर रखा है। अब इन्हें महीन पीसना है हमें, तो इसमें पानी का ऐड नहीं करना है, जो है जितना है इतने ही इसमें हमें पीसना है। तो इसे धीरे धीरे पीसना है, बस इतना सा पानी लिया है कि जो उसी में था वही ले लिया है मैंने। ये देखिए इतना महीन पेस्ट बना करके रेडी कर लेना है। अब इसे मैं एक तपेली में निकाल लेती हूँ इस पूरे पेस्ट को, और इसे इस तरीके से घुमाते जाना है, हमें खूब सारा फेंटना है। इसी तरह गोल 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 घुमाते जाना है। अभी थोड़ा धीरे घुमा रही हूँ क्योंकि मेरे एक हाथ में फ़ोन पकड़ा हुआ है। और ये देख सकते हैं आप, एक तरफ मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है जिससे हम वड़े को तलेंगे, और एक तरफ मैंने पानी गर्म होने को रख दिया है जिसमें हम वड़े को डुबोएंगे, और उसमें मैंने दो चम्मच नमक डाल दिया है। और देखिए इस तरीके से हमें इस बैटर को लगभग 10 मिनट तक फेंटते रहना है, ये देख सकते हैं आप। और एक साइड मेरा ऑयल गर्म हो रहा है। अब मैंने 10 मिनट हो चुके हैं, इस तरह फेंट लिया है मैंने। और ये ऑयल मेरा कल मैंने पूरियाँ और भजिए वगैरह बनाए थे, कढ़ी बनाई थी, तो उस उसी कढ़ाई में ले लिया है, तो आप लोग माइंड मत कीजिएगा, उसी तेल का यूज़ कर रही हूँ मैं। तो यहाँ देखिए इस तरीके से थोड़ा थोड़ा हमें हाथ से ही, मैं हाथ से ही बना रही हूँ, आप चाहें तो चम्मच से डाल सकते हैं इसमें। तो ये देखिए इस तरीके से छोटे छोटे हमें वड़े तोड़ना है। आप चाहें तो बड़ा साइज़ भी रख सकते हैं, जैसे इस साइज़ का आपको बनाना है उसी साइज़ के रखें। और ये गोल हो जाएंगे, अपने आप शेप में आ जाएंगे थोड़ा सा तलने के बाद।
तो ये देख सकते हैं, इस तरीके से मैं इन्हें डाल दूँगी अलग अलग और इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है इस बैटर में। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा हींग डाल सकते हैं, लेकिन जो पानी में डालेंगे तो उसका वो फ्लेवर निकल जाएगा, इसलिए हम इसको चटनी में ही डालेंगे हींग वगैरह को। और इस तरीके से सात से आठ हमें ये डाल देने हैं और ज़्यादा नहीं डालना है, चिपका चिपका के नहीं रखना है, क्योंकि ये चिपक जाएँगे तो फिर दिक्कत होगी हमें पलटने में। और इस तरीके से दस से बारह हमें इसमें डाल देने हैं और इन्हें मीडियम हीट पर हमें तलना है। ज़्यादा तेज़ आंच पर ना तलें क्योंकि अंदर से कच्चे रह जाएँगे और गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें तलना है। ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, इन्हें पलट दिया था मैंने। और ये देखिए एक दो चिपक गए थे मेरी कढ़ाई में क्योंकि नॉन स्टिक कढ़ाई है तो चिपक जाते हैं कभी कभी इसके नीचे। क्योंकि ये इसमें तेल कम था और ये चिपक भी गए थोड़े से क्योंकि ये दो दाल के बने हुए हैं, इसीलिए हल्के से चिपके थे, कुछ टेंशन नहीं है, इसमें आराम से ऊपर आ गए थे फिर। इन्हें मैंने पानी में भिगो दिया है, करीब पंद्रह से बीस मिनट के बाद इन्हें निकालूँगी मैं और निचोड़ करके रख लूँगी। और ये देखिए यहाँ पर आधी तपेली मैंने दही ले लिया है, उसे अच्छी तरह फेंट लूँगी मैं। और फेंटने के बाद दही में मैं डाल दूँगी थोड़ा सा हींग, दो तीन चुटकी करीब हींग है मैंने डाला है। और ये बारीक पिसा हुआ नहीं था तो बस इसे दरदराई डाला है और एक चम्मच करीब मैंने इसमें जीरा पाउडर ऐड किया है। आप चाहें तो अलग से भी ऐड कर सकते हैं, इसे कोई टेंशन नहीं है। और एक चम्मच इसमें करीब मैंने चाट मसाला और इसमें हींग पाउडर दोनों मिक्स रहता है, वो डाला है। ये थोड़ा अलग तरीके का पाउडर है और ये मैंने डाला है नमक, सादा नमक। और अभी इसमें जाएगा, अभी शुगर भी जाएगी इसमें तो इसमें मैं शुगर डालूँगी, अभी थोड़ा सा काला नमक भी डालूँगी ताकि टेस्ट अच्छा आए, क्योंकि काला नमक से टेस्ट अच्छा आता है। तो यहाँ पर आधी चम्मच करीब मैंने इसमें काला नमक ऐड कर दिया है। और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें वो भी डाल सकते हैं, लाल मिर्च। और यहाँ पर मैंने एक से डेढ़ चम्मच शक्कर डाल दी है। शक्कर आप अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन ये खट्टा मीठा काफ़ी अच्छा लगता है, इसलिए मैंने शक्कर भी डाली है। और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने इमली का पल्प निकाल करके थोड़ा सा पतला कर लिया है और यहाँ पर मैंने उबलने रख दिया है। इसमें मैंने डाला है गुड़। गुड़ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। और इसमें मैंने दो तीन मसाले और ऐड किए हैं। इमली की चटनी मेरे पुराने वीडियोस में डली हुई है तो आप वहाँ से देख सकते हैं। और ये ले लिए हैं दही वड़े और इस पर मैं डाल रही हूँ दही। और दही आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने दही को डाल दिया है और थोड़ा सा गिर गया मेरे हाथ से तो वो मैं अभी साफ़ कर लूँगी, ये देख सकते हैं आप। और दही डालने के बाद में मैं इसमें डालूँगी इमली की चटनी। तो यहाँ पर मैं डाल लूँगी इमली की चटनी मेरी बन चुकी है। तो इमली की चटनी में कुछ नहीं, काला नमक है, लाल मिर्च है, जीरा पाउडर है और थोड़ा सा उसमें मैंने हींग डाला है। और यहाँ पर धनिया और अदरक वाली जो चटनी है, हरी धनिया, मिर्ची और अदरक मिक्स करके मैंने चटनी बनाई थी, वो डाली है। थोड़ी सी लाल मिर्च ऊपर से डाली है और ये देख सकते हैं हमारे दही भल्ले बनकर रेडी हैं। दही वड़े भी बोल सकते हैं, दही भल्ले भी बोल सकते हैं। इसके ऊपर सेव डाल दी है, आप चाहें तो अवॉइड कर सकते हैं। और इसके ऊपर से आप इसमें प्याज वगैरह भी डालकर खा सकते हैं। तो ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है खाने में और दिख भी बहुत ही अच्छा रहा है, कलरफुल दिख रहा है हमारा दही वड़ा।
तो फ्रेंड्स, आप लोग को मेरे दही वड़े की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि मेरे वीडियोस के आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। और फिर चलिए फिर मिलते हैं मेरे नेक्स्ट ब्लॉग में अच्छी सी एक रेसिपी के साथ। और हो सका तो मैं अपना डेली व्लॉग भी शेयर करूँगी अगर मुझसे बन पाया तो, क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है। लॉकडाउन की वजह से मेरे हस्बैंड का ऑफिस मेरे घर में ही बना हुआ है, घर से ही वो सारा काम कर रहे हैं, तो मैं उन्हें डिस्टर्ब नहीं करती हूँ कोई भी काम करते टाइम, क्योंकि सुबह से शाम तक वो अपना काम ऑफिस के काम में बिज़ी रहते हैं। तो बस इसी वजह से मैं डेली व्लॉग अभी बना नहीं पा रही हूँ। हो सका तो बहुत जल्दी डेली व्लॉग आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए फिर मैं लेती हूँ आप लोग से इजाज़त, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।